लाइफ में हमें अपने आपको जितने महलू देने चाहिए उतनी हम देती है नहीं जिस चीज को हम पाना चाहते है जो हमें चाहिए होता है वो हम डिजर्व नहीं करते है ऐसा हमें हमेशा लगता रहता है लाइव आपको बहुत सारे chances देती है और जब भी आपको मिल सकें तो आपको जो आपको चाहिए वो पा लेना चाहिए टाइम निकल जाने से पहले आपको एक करना चाहिए इस एक beautiful message के साथ आज की movie आती है आज मैं आपको बेबरुमिन कैंडी ये 1998 की Korean drama movie एक्स्पिन करने वाला हूँ इसकी I'm Reborn Rating 7.7 है और ये आदमी की suicide की story है इस story को बहुत ही heartbreaking और बहुत ही सही तरीके से construct किया गया है तो चलिए शुरू करते है movie का first time period आता है और ये 1999 है इस movie में बहुत सारे time period दिखाय गया है और ये back story की तरह अलग अलग पीछले time period आते रहते है इस movie में बहुत सारे time period दिखाय गया है और previous time period इसमें आते रहते है ये job time period हमें दिखाय गया है ये present का time period है इसमें हमें एक trend tunnel से जाती हुई दिखती है ये एक डार्क टनर है और इसके दूसरे बाजू में एक लाइट भी है येक इंसाइट हमें तेते हुए एक आदमी हमें इस ब्रीज के नीचे बड़ा हुआ दिखता है यही हमारा में क्यारेक्टर है इसका नाम हम जॉन रखेंगे जॉन आकाश के तरफ देख रहा है और इसके आखों में आसू है यह रिवर के पास होता है और बहुत सारे लोग वहाँ पार्टी कर रहे होते है डीजी वगरा चला रहे होते है और डांस कर रहे होते है उनके पास हो जाता है और डांस करने लग जाता है इन मेंसे जो कोज आतनी होते है अब इसे पैचान लेते है उसे नेम से पैचानते है ये जो John है यह इनके ही स्कूल का फ्रेंड था। इनके आज reunion है इसमें जॉन आया है ये एक बड़ा आदमी बन चुका है इसलिए इसका congratulations वो करते है उसके life के बारे में ये पूछना चाते है इनके friend circle का जो एक leader होता है वो जॉन को बेटा कर कहता है कि मैं तुमसे बहुत पहले ही contact करना चाहता था पर तुम्हारा contact वही मुझ करना चाहिए था यह सब बोल रहा होता है तो जॉन को बुस्ता आ जाता है जॉन कहता है कि पस हुआ ठीक है तुमने मुझे contact नहीं किया इससे कुछ ज़्यादा फरक नहीं पड़ता सब friends फिर उसे cheer up करने के लिए dance के लिए लेकर जाते है जॉन कैरी होके पर गाना गाना च जाते है इसमें चलने लग जाता है जो गाना वो गा रहा था वो अभी भी गा रहा है जिस bridge से train आ रही थी उसी bridge पर यह चड़ जाता है सब friends इसके लिए worried हो जाते है जो group leader होता है उसके पीछे बागता है उसे नीचे निकलने के लिए बोलता है वहाँ से train आती है उसके लि पर कोई भी करता नहीं और एक train आती है group leader होसे बोलता है कि नीचे आ जाओ पर यह train रुकती नहीं और इस बार जॉन के track पर होती है अब हमें next time period तीन दिन पहले का दिखाय गया है जॉन ने suicide करने के पहले यह चीज हो रही है जॉन अपने गाड़ी में C की यहाँ आता है व तो both वाले लोग हो ते इस view को दिखाने के लिए उनसे थोड़े से पैसे लेते हैं जो गहती है कि इतने बी जादा वो पैसे नहीं लेते है जौन कहता है कि नार मिट जाने इतना ब्यूटिफूल ही जाता है तो जॉन वहाँ आ जाता है उस पर वो गन चलाने वाला होता है पर यह आदमी जुग जाता है उसे गोली नहीं लगती जॉन डरकर वहाँ से भाग जाता है जॉन ने इलीगल अपनी कार पार्किंग का टिकेट मिल जाता है यह वो पेह नहीं कर पाता है और वो निकाल क्यों आया हो यह एक्चुल में उसकी लड़की से मिलने आया हूँ होता है पर इसके वाइफ अब उसे मिलने नहीं देने वाली थोटा कुट्टे का वैच्छा इन्होंने पाला हूँ होता है तो यह कहता है कि मैं इससे मिलने आया हूँ इस कुट्टे को सहलाता है उसके वाइ लेया है वो जॉन की पीछे उसके घर में आ जाता है वो खहता है कि तुम्हें ढूंड़ना बहुत ही डिफिकल्ट था जॉन फिर अपनी गन निकालता है वो खहता है किसने बेजाए तुम्हें या आदमी कुछ भी बोल नहीं रहा होता फिर वो कहता है यह जो गन मैंने बाइ स्टॉक ब्रोकर को जिसने मैंने सारे पैसे ले लिये मेरा फ्रेंड जो मेरे विजनेस के पैसे लेकर भाग गया लोन वाले जो हमेशा मुझे तंग करते रहते थे या मेरी वाइफ और लड़की और तुम यहाँ अब आए हो तुम्हारा आज का दिन कुछ अच्छा नहीं ह उससे पुछता है कि तुम यहाँ क्यों आए हो वो कहता है क्या तुम सुंची को जानते हो जौन पहले समझ नहीं पाता रहो कहता है कि तुम दोनों कपल्स थे यह जो आदमी होता है कि सुंची का हस्बन होता है सुंची और जौन का बहुत सालों पहले प्यार था सुंची जब बेर पर है और वो मरने वाली है इसी वज़ये से उसे अब John को फिर से वापस देखना है सूंची के लास्ट वीश है इसलिए उसका हस्बढ़ जान को लेने आये हूँ होता है जॉन वे सुन्ची को देखने के लिए मान जाता है सुन्ची का हस्बंड उसे कुछ कपड़े देता है जब वो हास्पिडल पहुचते है तो सुन्ची का हस्बंड को पता चलता है कि सुन्ची कोमा में चली गई है वो अब किसी से भी बात नहीं कर सकती जॉन ने सुन्ची के लिए पेपर्मिंट कैंडी लाई हुए होती है वो फिर अंदर जाता है वो फिर भी उससे बात करना चाता है वो कहजा है यह हमें मिले बहुत साल हो चुके है मैंने तुम्हारे लिए पेपर्मिंट कैंडी लाई है क्या तुम्हें याद है जब मैं आर्मे में था तो तुम मुझे ये भेजा करती थी मैं इसे हमेशा समाल कर रखता था ये वही पेपर्मिन कैंडी है ये वहाँ आर्मे में अलाउड नहीं था इसी वज़े से मैं ट्रवल में भी आ गया था पर फिर भी मैंने इसे जतन करकर रखा है जॉन फिर रोने लग जाता है और वहाँ से चला जाता है सुन्ची कोमा में थी पर फिर भी ये सब सुन रही थी उसके आख में आसु आ जाते है जब जॉन नीचे आता है तो सुन्ची का हस्बंड उसे कैमेर देता है वो कहता है सुचीन ये तुम्हारे लिए लाया था ये वो तुमें ही देना चाहती थी जॉन फिर इस कैमेरी को सेल कर देता है रात में हमें जॉन रेन के साइड में दिखता है और यहां वो बहुत रोता है यही ये टाइम पिरेड खतम हो जाता है नेक जॉब टाइम पिरेड है ये 1994 का है इस टाइम पिरेड में चॉन अभी भी अपना बिजनेश चला रहा है बहुत सारे फोन उसे आ रहे है यह हमें देखता है इस फोन में एक डिरिक्टू का भी फोन होता है वो किसी का पता करना चाता है इसे के बारे में जानकरी निकालना चाता है वो फिर अपने फरनीजर शॉप पर आता है वो आकर उसके असिस्टन भी होती है उसे वो चाय देती है अपने फ्रेड के साथ वो लाँच करने के लिए जाने वाला होता है तो ये फिर से उसे डिरेक्टू का कॉल आता है डिरेक्टू ने उसकी वाइफ का पता निकाल लिया होता है उसकी वाइफ पर ही नजर रखना चाहता है उसकी वाइफ जा होती है, वहाँ हो जाता है और उसका पीछा करता है इसके wife जो है इसका चक्कर चल रहा है इसके wife का नाम हम की में रखेंगे John की wife फिर एक आत्मी के साथ उसके घर चली जाती है John दरवाजा खटगटा कर अंदर आ जाता है ये सब ड्रह जाते हैं और इस आत्मी को वो पकड़ लेता है जब इस सब बहर आते हैं तो इस आत्मी को बहुत मारता है अपने wife से वो बात करता है तो उससे पुछता है कि अब तुम कैसे घर जाने वाली हो वो टैक्सी रहने वाली होती है उससे भी पुछती है कि तुम कब घर आने वाली हो वो कहता है कि मैं आज लेट हो जाऊंगा रात मैं मैं घर आऊंगा फिर हमें पता चलता है कि जॉन जब अपनी वाइफ का पीछा कर रहा था उसने अपने असिस्टन को अपने साथ ही लाया था जॉन का अपने असिस्टन के साथ चक्कल चर रहा है और ये दोनों intimate हो चुके है यह हमें दिखता है चॉन के असिस्टन और वो दोनों खाना काने के लिए एक रेस्टोरन में आते है यह इस रेस्टोरन में एक बच्चा होता है जिसका बॉल उसके पास आचाता है जॉन और ये बच्चा एक दूसरे के साथ खेलने लग जाते है फिर इस बच्चे का पैरेंट आता है जॉन इस बच्चे के पैरेंट को पहचान लेता है जॉन उससे पुछता है कि अब तुम क्या कर रहे हो, कैसा चल रहा है ये जो बैरेंट है, इसका नाम हम जेसी रखेंगे और इसे आप याद रखना है जब जेसी और जॉन दोनों ट्वालेट में होते हैं, तो जॉन फिर उससे कहता है लाइफ इस ब्यूटिफुल जेसी को समझ में नहीं आता, तो फिर से दोर आता है लाइफ इस ब्यूटिफुल ये कोट भी आप याद रखना और ये फिर से मूवे में हमें दिखेगा निग्स दिन जब आता है, तो जॉन के जो सब कलिक है, इन सब को लंज के लिए उन्होंने इन्वाइट किया होता है यहाँ पे जॉन के असिस्टन भी होती है कीम का जो डॉक होता है, यह जॉन को पसंद नहीं आता, उसे हो लात माने लग जाता है कीम अपने डॉक को वज़ा लेती है प्रिवियर सीन में हमने देखा था कि इसी डॉक को वो सहला रहा था वो अपनी वाइफ के साथ जो रिलेशन्शिप थी, उसे फिर से पाना जाता था इसी वज़े से वो एक कर रहा था जब यह लंज के लिए बैटते है, तो उसकी वाइफ प्रेयर करने लग जाती है यह प्रेयर करते वक्ट, वो रोने लग जाती है वो अब जॉन के साथ नहीं रह सकती, इसलिए वो हमें घर से बाहर निगल जो ही दिखती है यही टाइम पेरेट खतम हो जाता है, और नेक्स टाइम पेरेट हमें दिखाया गया है यह अब 1987 का टाइम है, किम जो है, वो प्रेंटन है यह हमें दोनों उनके घर में दिखाये गए है, और किम वहाँ बैठी हुए होती है, और जॉन लंच का रहा होता है किम अपने हैल के बारे में उसे बोल रही होती है, वो हस्पिटल जाने वाली है, यह भी उससे कहती है जौन जोता है, यहाँ absent हमें दिखता है वो paper में ही देख रहा होता है उसे किम से बात करने में उतना interest नहीं होता previous time period में wonder कर रहा था कि इनकी relationship तूटने में कोई जिम्यदार हो सकता है जब इस time period में हम देखते हैं कि जौन absent minded था तब यह जीद से clear हो जाती है Nixon में हमें दिखता है जौन एक आदमी को पकड़ने के लिए आया हो होता है यह JC ही है वो JC को लेता है और police station लेकर आता है जौन अब इस time period में business man नहीं है तो यह police है जौन अब JC की पुछताज करने के लिए start करतेता है वो उसे बहुत मारता है जैसी का साथी जो होता है उसकी position उन्हें पता करनी होती है जैसी कुछ यह बोलनी रहा होता उसे पानी में डूबाते है उसे बहुत ज़्यादा torture करते है और फिर यह उसका पता देही दिता है जब रात होती है तो जोन अपने friends के साथ एक club में आता है वहाँ गाना खाता है enjoy करता है वहाँ एक लटकी ने उन्हें join किया होता है यह जो लटकी होती है यह underage होती है जोन फिर उसे धमकाता है अगर तुम फिर से इस बार में मुझे दीखी तो मैं तुम्हें जाने नहीं दूँगा यह डर कर वहाँ से भाग जाती है जोन फिर फिर से हमें police station में जैसी के पास आता है जोन जैसी को कहता है कि अगर तुमने पहले ही पता दी दिया होता इतनी तकलिफ तुम नहीं सेते जैसी रो रहा होता है जान उसे पुछता है तुमने अपने डायरे में लिखा है life is beautiful क्या तुम सच में मानते हो कि life beautiful है इसके पहले time period में हमें पता है कि अब जान मान चोगा है कि life beautiful है पर इसकी खुद की नहीं यह जैसी की life है जो beautiful है जैसी ने अपने फ्रेंड का पता दिया था जैस गाओ में वो रह रहा है वहाँ से ही सुनची है इस गाओ में वो आ जाते और जिस आद्मी को उने पकड़ना है उसे पकड़ने के लिए कार में उर रूपते है अब रात हो जाती है तब जॉन की फ्रेंड से कहते है कल रात भी तुम नहीं सोय थे अब जा और जारा सो आओ जॉन फिर निकलता है एक घर के पास वाता है यहाँ एक लेट की दारू बीती हुई घर के बाहर बैठी हुए होती है उसे पूछता है क्या मैं तुम जोईन कर सकता हूँ यह उसे फिर invite कर लेती है उसे पूछती है कि तुम यहां क्यूं आया हो वो कहता है किसी को ढूणने के लिए आया हूँ वो फिर और भी interested होती है जोन कहता है कि मेरी जो first love थी वो यहां रहती थी मैं उसे धुणने के लिए आया हूँ इस बड़े से शहर में इक कहा रहरे है याब मुझे नहीं पता पर यह जो पारिष है यह वो भी देख रहे है और मैं भी देख रहा हूँ एक ही आखाश के नीचे हम है एक ही शहर में हम है इसका presence मुझे यहां मैसुस हो रहा है और इसमें ही मैं खुश हो यह लड़की फिर emotional हो जाती है वो कहे थी कि आज रात के लिए तुम pretend करो कि मैं ही वो लड़की हूँ जिसे तुम ढून रहे हो यह दोनों फिर इसके घर में आते हैं और intimate हो जाते है रात में लड़की जॉन से पुछते है अगर तुम सुंची से कुछ भी बात कर सके तो तुम क्या करोगी है जॉन फिर सिर्फ सुंची का नाम लेता है और नाम लेते-लेते ही रोने लग जाता है यह लड़की कहती है कि मुझे exactly पता है कि तुम अब कैसा महसूस कर रहे हो इसका भी heartbreak हो चुका होता है जब सुबह होती है तो जॉन अपने friends के car के पास आता है जिस आदमी को ढूंड रहे थे यह जॉन के पीछे ही चल रहा होता है इसको अब वो पकड लेते है जॉन को फिर से उस लड़की को मिलना होता है इन्होंने decide क्या होता है breakfast के लिए उसे पिर से मिलेंगे पर अब उन्होंने जिस आदमी को ने ढूंड ना था उसे ढूंड लिया है जॉन उसके पास जानी पाता यह लड़की रिवर के पास उसका वेटी कर रही है यह हम देखते है यही टाइम पिरेड खतम हो जाता है और फिर से पास्ट में 1984 में हम आ जाते है यहां में किम और जॉन दिखते है जिस गली में रहता है वही किम भी रहती है किम को साइकल चलान नहीं आता उसे पूछ रही हुथी क्या तुम मुझे सिखाओगे जॉन केता है कि मुझे काम पर जाना है इससे पहले वो किम के रिस्टोरन में आता है उसे किम खाना खिलाती है और एक आदमी वहाँ खाना खाने के लिए आता है और Kim को डच करता है Kim उसे जटक देती है अब John को रिलाइस होता है कि Kim को वो पसंद करता है इसी वज़े से अपने एक सीन में हमें उसे साइकल केसी चलानी है यह सिखाता हुआ देखता है इस टाइम पेरिड में John ने अभी अभी पुलिस फोर जॉइन की है यह जो सब पुलिस होते हैं एक आदमी को उसे टॉर्चर करने के लिए बोल रहे होते हैं इस आदमी के पास हो जाता है उससे कहता है कि प्लीज जो भी इन्फर्मेशन तुमारे पास है वो मज़े दे दो उसे हग करता है पर यह आदमी मानता नहीं तो उसे बहुत वो टॉर्चर करता है पर यह आदमी वही पौटी कर देता है जॉन के हाथ अफ़ खराब हो चुके है जॉन वहाँ से बात्रों में जाता है और उसका फ्रेंड उसे आकर बोलता है यह तुमारी गल्फरेंड तुमें देखने के लिए आई है यह जो लड़गी है यह कीम नहीं होती तो यह सुंची है जॉन फिर सुंची को रेस्टोरन में लेकर आता है जॉन सुंची को बुछता है कि तुमने मुझे कैसे डूना वो कहती है कि मेरे पास तुमारी एड्रेस बुक थी तुमारे पैरेंस पहले यहां रहा करते थे सुंची उसे पुछती है कि तुम पुलिस कैसे बन गए तो उसे कहती है कि तुम जब आर्मे में थे तब तुम्हें मिलने के लिए मैं आई थी पर उन्हें मुझे तुम्हें मिलने नहीं दिया था तुम यह पता भी नहीं होगा कि मैं तुम्हें मिलने के लिए आई थी जॉन अभी भी उससे कोज़ भी बात नहीं कर रहा होता सुंची फिर उससे कहती है कि तुमारे चो फिंगर से यह बहुत यालग है ये बहुत ही आगली है पर वे मुझे स्वीट लगते है तुम बहुत ही अच्छे आदमी हो जॉन के हाथ हमें अभी-अभी गंदे हो गए है ये दिखाये गया था As a character उसके हाथ अब गंदे हो चुके है वो जैसा था ऐसा अब वो नहीं रहा ऐसा उसे लगता है वो अपने हाथ देखता है और कहता है कि सही हो तुम सही बात कर रही हो कीम जब उन नोनों को ड्रिंग देने के लिए आती है तब कीम को हाथ लगाने लगता है वो सुन्ची को बता रहा होता है कि अब वो कीम के साथ है सुन्ची फिर उनकमफरेबल हो जाती है उसे कैमेरा देती है वो कहती है कि तुम्हें हमेशा से फोटोग्राफर बनना था मै अने बहुत सारे पैसे एकटा करकर तुम्हारे लिए बाय किया है वो कहता है जॉन कहता है कि मुझे अब इसकी जरूत नहीं है यह कहकर फिर उसे स्टेशन में छोड़ने के लिए वो आ जाता है जो कैमेरा सुंची ने उसके लिए लाया था उसे वो वापस कर देता है जब र है करनी में स्टिक्ली और फॉलो करते थे उसी तरह से उनको वो आर्डर देना चाता है उन सब को मानने लग जाता है जिस तरह से उसकी लाइफ अफ मेंच हो चुगी है इसे ओफिर से ड्रैक में ले जाना चाता है और वो पर लोग लिए करने पारा किम जॉन को उसके वेड इसे नहीं जा रही किम उसके लिए एक ray of hope है इसी वज़े से उसने उसे शादी की थी यह टाइम पिरेड यही कतम हो जाता है फिर से पास्ट में 1980 हमें दिखाया किया है जौन अब जो है वो आर्मी में है और सुन्ची उसे मिलने के लिए आई हुई है वहां कि जो ऑफिसर्स ह उसे कहते है कि तुम्हें allowed नहीं है यह war zone है तुम किसी से भी मिलनी सकती एक alert जा रही हो जाता है और सब गाड़ी में बैटकर एक जगा पर सब military जा रही होती है सुन्ची बाहर होती है और जोन उसे देखता है अंदर बैटकर उसे wave अगरा नहीं करता वह सिर्प्राइज हो वो चलनी पा रहा उसका friend उसे कहता है कि ऐसा क्या है मैं तुम्हें help करता है उस पानी को निकालने के लिए जब उसका friend shoes निकालता है यह john का blood होता है जोन को गोली लगए होती है उसका friend फिर help लेने के लिए चला जाता है वो एक लड़की आती है जोन उस पर गन रखता है वो लड़की कहती है कि मैं इस जगा पर first चुकी हूँ मैं यहाँ से जाने वाली थी तभी यहाँ lockdown हो चुका है और यह जंग छट चुकी है जोन उसे जाने के लिए बोलता है तभी उसके friends वगेरा सब आ जाते है वो हवा में fire करता है और उस लड़की को भाग जाने के लिए कहता है वो दो चार राउंड fire करता है पर उसे चोट लग गई थी इसी वज़े से सही से shot fire नहीं हो पाते और उस लड़की को उसने मार दिया है यह मार दिया है इसलिए वो रोने लग जाता है इसे इस लड़की में सुन्ची दिखाई दिती है अपने प्यार को ही उसने मार दिया है यह वो रियलाइस करता है यह बहुत ही रोने लग जाता है यह सीन यहीं खतम हो जाता है और हम फिर से time period में जब मारते और 1979 में आ जाते है जौन अब college में है और दोस्तों के साथ पिकने में आये हुआ है मूवी के first में जिन दोस्तों के साथ हमें वो दिखाया गया था इन्हीं दोस्तों के साथ वो अभी आ है उसे spot पर है जिस spot पर उसने suicide की है यहां में सुन्ची भी दिखाई जाती है जौन उसे बात करने लग यह जो nature की beauty है यह मुझे capture करनी है सुन्ची इस पर हसती है और फिर उसे peppermint candy देती है जौन उसे पूछता है क्या तुम्हें यह पसन है वो कहती है कि मैं इसकी factory में काम करती हूँ मैं try करती हूँ कि मैं इसे पसन कर पाऊ जौन फिर spot को देख रहा होता है वो सुन्ची से कह करता है यह मुझे लग रहा है कि मैं यहां already आ चुका हूँ यह जो सब है यह मैंने पहले देखा है इसा मुझे मैसूस हो रहा है सुन्ची उसे कहती है कि यह तुम्हारा dream होगा जौन पोचता है क्या यह सच मुच में dream हो सकता है यह जो सब friends है फिर group में बैठते है जौन ज जाता है और यहां चलने लग जाता है वो ब्रीच के नीचे फुलों के बास बैठता है वोपर देखता है और वहां रोने लग जाता है यहां कुछ बहुत बुरा होने वाला है यह realization उसे होती है यहां हम सोचे तो यह moment जौन के लिए perfect था यहां उसे जो भी सब चाहिए था वह कर सकता था इसके लिए वो hope भूलता यहां उसे पता था यह सब छोड़कर उसे आर्मी में जाना पड़ेगा इसलिए यहां वो रो रहा है इसका जो future है वो uncertain है जो भी उसे चाहिए वो पातो सकता है वो उसे इसकी possibility बहुती कम लग रही है यह सब सोचकर उसकी death imagine करता है और यहां वो रो रहा है अगर हम फिर से इस movie के जो scenes थे इन्हें एक linear तरीके से फिर से analyze करें तो यह बहुत सारी चीज़े पता चल सकती है मूवी का last scene जो था उसमें वो जैसा था वैसे हमें दिखाये गया है उसका एक pure form हमें यहां दिखता है पर वो वैसा हो नहीं पाता इससे पहले जो scene है जहां सुंची उसे मिलने के लिए आती है उसमें उसे मार रहा है उसका जो प्यार था उसे उसने मार डाला है ऐसा उसे दिखता है इससे और एक पहले scene में जब वो किम से मिल चुका है किम के restaurant में वो खाना अगर रखाता है इस scene में जब उसे सुंची मिल दिया है वो कीम के साथ इतना जुड़नी पाता जो उसे अटेंशन अपनी फैमिली को देना चाहिए वो नहीं देता इसी वज़े से इसकी फैमिली बरबाद हो चुकी है जब वो पुलीस में था और सुंचे के गाव में फिर से वो अपस आया था तब उसे फिर से एक चांस मि मार डाला जब मूवी के फर्स सीन आये थे जब वो गन बाई करता है तो वो सब को मार डाना चाहता था तो स्ट्रॉक बुकर को बैंक वालों को उसका जो फ्रेंड था उसको उसके वाइफ को बच्ची को सब लोग को मार देने वाला था और आखिर में उसने अपने आप को ह मार दिया अगर हम फिर से देखे तो जॉन के पास हमेशा उप्षन था जो बाना जाता था वो हमेशा उसके सामने था पर वो कभी भी उसे रिकगनाइज नहीं कर पाया जो वो कॉलेज में था तो उसे फोटोग्राफी करनी थी पर उसे करने के लिए वो करिज नहीं जुटा उसके अल्टरनेट में वो आर्मी में चला गया जब वो आर्मी में था तो सुन्ची उसे मिलने आई थी पर उसने सुन्ची को देखा है और उससे वो कॉंटेक करे ऐसा उसे नहीं लगा जब उसने उस लड़की को मारा तो उसे लगा कि वो बहुत भूरा आदमी बन चुका है और वो सुन्ची को डिजब नहीं करता वो उस पल में सुन्ची को पास सकता था पर तभी भी उसने ऐसा नहीं किया सुन्ची फेस से उसे मिलने के लिए आई थी पर कीम के साथ फिर वो इन्वाल हो गया उसके हाथ गंदी हो चुके है उसका सोल अब डर्टी हो चुके है उसे लगता था अब वो सुन्ची को डेफिनेटली डिजर्व नहीं करता सुन्ची उसे लाइफ का और एक चांस देखा जाती है उसे एक कैमेरा वो देखा जाती है अगर जॉन डिसाइड करता तो अपना पैशन परस्यू कर सकता था तभी भी उसने ऐसा नहीं किया जब कीम के साथ उसके शादी हो गए अगर उसने फैमिली को इंपर्नस दिया होता तो फिर भी उसकी फैमिली कभी तूटी नहीं और जो उसके हालात हो चुखे थे वो नहीं हो पाते इसके कॉन्टरस्ट में उसने violence का way choose किया जब वो movie में बरबाद हो चुका था उसका job उसके पास नहीं है उसकी family उसके पास नहीं है तब सुंची का husband उसे फिर से उसका camera देता है वो अपने dream को sale कर देता है अपने friends की reunion में हो जाता है उसके friend उसके लिए बहुत supportive है फिर से वो वो यादे जी सकता है जो उसके लिए beautiful थी उसे life में support करने वाले जो भी सब उसके friend है वो यहाँ मोजूद है जौन के लिए यह सब care करते है पर यह वो देख नहीं पाता और फिर वो suicide कर लेता है हम जो है अपने आपको हमेशा judge कर दे रहते है हम बुरे हैं इसलिए हमें यह नहीं करना है यह सब जो है यह बहुत गलत है Life हमेशा हमें जो भी chance देती है हमारे साथ जो भी अच्छा होने वाला है इसे हमें जकर लेना चाहि Mitte इसलिए sees the moment खा जाता है जो moment है इसे हमें पकड़ लेना चाहिए जकड़ लेना चाहिए और इसका कुछ ब्यूटिफूल बनाना चाहिए लाइफ को देखने का एक अलग तरीका यह मूवी हमें दिखा कर जाती है अगर आपको यह वीडियो पसना है होगी तो प्रिस इस वीडियो को लक कर दीजे अगर आपको ऐसे ही बहुत सारे एकस्पेलेशन चाहिए तो प्रिस मेरे चानल को सब्सक्राइब कर दीजे पेल नोटिफेशन आइकोन मी दबा दीजे यानि के आपको सब वीडियोज मिलती रहे हम फिर से मिलेंगे और एक मुवी के साथ तब तक के लिए धैंक्यू और अब आपने आपका खैल रखिये